पिंड रेन माजरा दे पहाडा जिसिख इत्यास्ता अन फोल्या पन्ना सिखा लई हाले वी लुप्त ने बाबा बंदा सिंग पहादर दिया गुप्त गुफावा चार सदिया पहला उजडे पिंडदा गवा है इक लौता टिंडा वाडा खू जंगला दे विच मंगल लाए सिंग सुर्यां दी अटल कहाणी जंगल बेले रहन बसेरा लकणा पते आनते पाणी बंदा लोहेदा सुहागा सूबया तेरी देवेगावे अल्ख मुका सरहांद फते दे नायक बाबा बंदा सिंग बहादर नू उगे कविशर लोहेदा सुहागा आगसां बोधित काजे ने ये लोहेदा सुहागा सिख राज दी खेती करन लेई पहाणा च्वेंदा रहा ताही लखुरंगे सिख इत्यासता पूटा अज भी फारफुल रहा आज जसी तो हनू दिखावा के बाबा बंदा सिंग बहादर नाल सब्बंधित गुप्त गुफावा जो के रोपर दे नाल लग दे पेंडरेंड माजरा विचने जिला नवा शेर दे पेंडरेंड माजरा च्वेंदा दो किलो मीटर कचे रहा था पैंडा तै करन तो बाद पह पाड़ांच कई निकियां इमारतां ते यादकरां दे रूप चने पर इते एक उच्चे पहार दी चोटी ते पंच रंगा चंडा चूलदा दिखाई देंदे जिस दे नाल ही पहार ते बाबा चांदी रामता अस्थान है जित्ते के शिरीकुरु क्रंसाहिव जीदा पर का इसे ही अस्थान दे आसे पासे ने बाबा बंदा सिंग बहादर नाल सा बंदित गुफावा इस वकट एथे केवल दो गुप्त गुफावा दे अंच ने जिन्ना विचो एक गुप्त गुफा पुरातन देखश मजूद है आते एक नूँ इस अस्थान बलों पकी का दिता इना गुफ्त गुफावा बारे इत्यासिक सरोता तो बहुत कट चानकारी मिलती है गुफावा करीब 400 साल पुराणिया ने ते किसे विले ए बाबा बंदा सिंग बहादर दे जंग जू करतबा दी पैरवाही कर दिया रहा होन कियां सिंगा दी रहाइश अते रहन बसेरे र इस सफर दा एक किस्सा बियांतियाने इस वकत मैं जड़ी इना दे विजन सब्तों मुख गुफा है ओधे अंदर हां तकरीबन यह थी कहा जान दे कि काफी सारी गुफामा सान काफी सारी गुपतर रस्ते सान जड़े बाबा बंदा सिंग बहादर हुना ने बनाये सिगे त मुखला दा डर रहेंदा सी तो इस करके तांके सिंग जोहन जदों नहीं लाड़ रहे तो इथे पना ले सकते सान जा फिर जंग दे दुरान भी सुरख्यत जिड़े रस्ते दे तौरते एक गुफामा वरतियां जा सकते सी इस वकत में जिस गुफा दे विज खड़ी हां ज जेकर इस गुफा दी गाल करिये ते कुछ इत्यासिक स्रोता दा कहना है कि तकरीबन 200 मीटर लंबी ए अते 60 फोट उची हुंदी सी जो के इस वकत जेकर गाल करिये ते हुण 100 मीटर है अते 40 फोट उची रहेगी है जितों जेकर दरवाजे दी गाल करिये तो उसी देख साग कि मैं पूरी तरह इते खड़े भी नहीं हो पा रही है तकरीबन मिटी पैन करके कितने किते एस दा जड़ा लंगन दा रस्ता है वो काफी तांग हो गया है जह हो सकता है कि ओस वकत ही किसे व्योंत बंदी दे करके जड़ा इस दा इस नू शुरुआत तो जड़ा है वो ता पासे आंते चंगे तरीके देन जड़ी राया ओवी बाच जान दिया तो एक काफी पुरातन जड़ी गुफा है और जेकर असी वान रख्या विपाग दी जड़ी रिपोर्ट ओदे अनुसार देखिये ते तकरीबन 375 साल पुराणी ए गुफा है जिस दे विच ए लकड़ दे ए हो जे किले काफी सारे लगे हुए हन जो स्थानिक लोका दा दसन है उना दा कैना कि शायद ओस वकत इना किल्यां दे नाल सिंगां दे जड़े कोड़े हन ओ बनने जान दे रहे हून के सो ए ओ मुख गुफा है जो तकरीबन 100 मीटर एस वकत लंबी है ए एदा आखरी किनारा है जो के लंगन दा जो रस्ता है बाहर जान दा बहुत चोटा है हलाकि जो सुथानिक लोग ने ओना दा कैना है कि पहला इना गुफामा दे दरवाजे होया कर दे सीगे जिना नू बारो पहाडा देना आल जा किस तरह न अब जड़ी बुटी देना टक्के होंते सी और पता नहीं लगदा सी इना गुफामा ने इना दा पर होली होली मिटी पैन तो बाद दरवाजे टोट गई हन ते हुन बहुत चोटे रस्ते जो हन ओ इना गुफामा दे बाहर निकलन दे रही रह गई हन जेकर मैं तो अनु इदरो बाहर लेके जावां ते इस दे उपर जान दे लगी इस पहाडी दी चोटी ते जान दे लगी बहुत ही जड़ियां बुटियां वाला बहुत ही आउका रस्ता है जिस करके हुण जेड़े लोग इना गुफामा देखना दे हान ओ इदरो बाहर नहीं निकल दे क्योंकि थोड़ा रिस्की भी है सो ओ वापस चले जान दे हान इना गुफामा देखके पर जेकर असी एदरों दी वैसे जा सकते हाँ पर जड़ा रस्ता है ओ काफी खतना कै काफी आउका है असी तो अनुझ जाके जरूर दिखामा गे ताकि असी समझ सकी है कि किन्या कठनाईया से गी है जंगला दे वेच रहना जंगला दे वेच डेरे लालाने कोई एनना सौखा नहीं सीगा पर उस सिंगा ने कीता बाबा बंदा सिंग बहादर हुना ने कीता ओ कुर्बानिया किनना ली दितिया ओ साड़े ली दितिया बाबा बंदा सिंग बहादर ने किसे वेले रोपड दे ना लगदे सब इलाके जटे सन अधे सिंगां दे गुम नाम मोर्चे वी इना कुम्शुदा गुफावा विच लगदे रहे सन सेख राज दे पहले संस्थापक बाबा बंदा सिंग बहादर दे जटानी इराध्या नू तरजमान कर दिया ए गुफावा पत्रा दी कटाई दे चणाई कर बनाया गयाने इना गुफावा नू देख के पंचाबी जीूडे महान अगू अते कई मोहिमा दे चेतू रहर वाले बाबा बंदा सिंग बहादर दी वियोंत बंदी अते दूर अंदे सीदा अंदाजा हो जाता है ताहीं ता करीब 400 साल वाद भी कई जोग देखन तो बाद भी ए गुफावा पहाड़ा दे विच गुम शुदा ता हो गया पर ए अपनी दास्तान दा वास्ता अज भी पारेया ले इतियास अनुसार बिलास्पूर दे राज अजम特別 चांद ने कदे बाबा बंदा सिंग भाधर दे हमला कीता ता इना पहाड़ां चकम सान ता छुद होया सी ये थे सिंगां दी जितदान गाड़ा भजया ते बिलासपुर्ट दे सिंगा ने कपचा कर लिया इस मगरो इसे तरह और पहाडी राजे भी बाबा बंदा सिंग बहादर दी इन मन गए अते फिर उना दा राज कुलू मंडी चमबा तक फैल किया इस अब इलाके जित लेंड तो बाद बाबा बंदा सिंग बहादर ने पठान कोट वाल कूच कर देती जिस मगरो बहादर शाह दे जालम जर नैला ने हमला कीता ते ओ फिर तो एक वारी इना थामा दे काबज हो गए बहादर शाह दे केरे विच आउद्या ही उसने इना थामा नू तबा कर दता पर फिर वी एक गुपत गुफावा पहाडाच मजूद रहिया अते पहाडादे जंगली बूट्या अते पत्थरा नाल टक्या होन करके लापता हो गया पर करीब सौ साल पहला संत बाबा सुंदर दास्टी ने फिर तो इना गुफावा नू लप्या ते इना थी सामसंभाल करवाई आज भी बाबा चांदी राम सिंग जीदा परवार इना गुफावा थी सामसंभाल कर रहा है इधे मारा संत बाबा चांदी राम सिंग जीदी नूर पर पूरर वारे वो लुद ज कर वाले का तो होला आएग कुफावा ये साल होगा थि पहले वह आ कंता है आग दास्टी थि ने खरे के शन भाद्य है साफ करेंगें ते ओस विले फिरे मेरी काराली नाली आई हुना दे इनने अदनों के आके फिर सारा कुछ किता है उनने दसाइस भी गुफा बंदा सिंह बहादर दी गुफा ए देड़ी गुफा गिया तेन सब जातर साल पराणी है एक गुफ तो गुफा में इतियास दे हुद कि दोने पास गिर गई तो हो गई थोड़ी जी नी में तक एक ओड़े सने अंतर नंग जान दे उते तुसी देख्या हुआ गबे बणी जगादे उत्थे उननाद बेठन बास से कीले लगे हो ते बेच कीले लगे हो कीले को बनने बास से कीले लगे है यह उस्तान अब भी किता थे महाराज जादनों के इते इते सेखते आजदे ना लगे जोड़ना लिया भी के इते गुप तो कुफा हुआ है इते यह किसन को जंगल दे आरे दोले द्रक्ता नाल के रही है ना पता लगदा किसनों किसने आरे यह वो चीज है हुन तुसी जड़ा एक पता लगण ते कई सेख संगता भी इना गुफावां दे दर्शन करन लई पहाणावाल आंतियाने केहा ता एवी जानता है कि इना गुफामा दे कोल दी ही एक पहाडी रा लहन दे पंजाब दे लहौर नुभी जानता सी जेकर गल करिये एस वेले सेख कौम दे इत्यासिक स्थान चमकौल साहिब दी ता ओवी एतों करीब वीक किलो मीटर दूर है इना दो गुफामा दे ना हर जंगी वहीर लई पहाडी रा सी जिस करके एस पेंड नूँ उजार देता किया उन बियाबान रेतले में दानाच लगा एक हूँ जो आज वी रहागीरा नूँ मिठा जाल शकौनदा है इस कलदा गवा है कि कदे अज तो तिन सो चार सो साल पहला एथे एक पेंड वी वस सिया करदा सी है रानी दी गल है कि तकरीबन पिछलियां चार सदियां विच कई जोग देखन तो बाद वी एग फावा अच्वी पहाड़ा दी गोद विच बरकरार हन हालाके कदे वी सेख कौम वलो इना वल्तियां नहीं दिता गया अतिना ही कदी इना दी सामसंभाल किती खालसा राज दे महान संस्थापक जबर उते सबर दी जेत दे गवा भबा बंदा सिंग बहादन नाल चुडियां बेश कीमती इना यादानू मनोवसार के असी सिर्फ सिंगां दे मैदानने जंग वेच जूचन अते जितन दे ठाठा मार दे जजबे नुही टा नहीं ला र रहे हां एसाब दे के साधे महान नायक अते मर चीवडे अनू साधे ते किना कमान होंदा होवेगा सोचन वारी काल है